आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार अपकर अरुन पांडे एंडो क्राइन वाले हैं और क्या है थायराइट के बारे में आए सीधे बात करते हैं डॉक्टर अरुन पांडे जी से सर आपका हमारे प्राइम टीवी के शो हिल्थ मंतरा में बहुत बहुत स्वागत है थायराइट पर बात करने वाले हैं जिससे हम जानना चाहेंगे कि आप से थायराइट में बेसिकली क्या चीज होती है क्या कारण होते हैं तो आप सबसे पहले हमारे ओडियन्स को ये बताएं कि थायराइट होता क्या है थाइरोईड एक तितली नुमा ग्रंती है जो कि हमारे गले में होती है अक्सर जो हमारे जो वाइस बॉक्स है उससे जस्ट नीचे और आगे होता है तो थाइरएड एक तितली नुमा ग्रंथी है जो की बहुत important है हमारे शरीर के गले वाले हिस्से में रहता है अगर डॉक्टर इनके कारणों पर बात करते हैं तो क्या कारण होते हैं थाइरएड होने के? थायुरेट के बहुत सारे कारण होते हैं, मुख्यता, ओटियूम्यूनिटी, किसी कारण हमारे शरीर की इम्मुनिटी हमसे ही लड़ने लगती है, इसे हम ओटियूम्यूनिटी करते हैं, इम्मुनिटी सबको पता ही होगा, इम्मुनिटी याने की हमारे रोग प्रतिकारक शक और बहुत सारे कारण और भी हो सकते हैं कि नो कि पहले बहुत कॉमन था अब जब से आयोडाईस अगाया तो आयोडाइस तो मीवारी बहुत कम हो गई है दूसरा जो है कंजनाइटल भी हो सकता है किसी कारण से जेनेटिकली जो है हमारा थाइरोड ठीक से डवलोप नहीं हुआ या कभी-कभी हमने हाइपर थाइरोडिसम का ट्रीटमेंट किया है, रेडियो आयडिन पैचान पाते हैं, कि ऐसा होता है कि अगर जैसे हमें समय रहते हैं अगर उसके लक्षन का पता चल जाए तो वो कौन-कौन से लक्षन देखे जा सकते हैं जिसकी वज़े से आदमी खुद ये चीज़ जच कर पाए कि हमें थाइरोड होने की ये लक्षन है तो हम एक बार डॉक्टर से टाइमली चेक अप करा लें थाइरोड में जो है बहुत सारे नॉन स्पेसिफिक सिम्टम्स कई बार होते हैं नॉन स्पेसिफिक सिम्टम्स मतलब वीकनेस लग रहा है कहीं पे सूजन लग रही पर मोस्पेसिफिक अगर हम बोले कारोनों से यह सारे लक्षन है जिसके कारण हम थाइरोड की बीमारी को पकड़ सकते अगर ऐसा कुछ लक्षन हो तो अपने डॉक्टर से मिल के थाइरोड की जाच करवाए जादा अच्छा होगा ौर डॉक्टर यह है कि आपसे अगर, जैसे इनका पता लगाने के जिसे पेशिंट आपके पास जाता है तो आप उपर कौन-कौन से टेस्ट उनको सजिस्ट करते हैं कि थाइरोड का पता लगाने के ठैस्ट बताए जाते हैं कि आप जाएं और वहाँ पे लेब में यह टेस्स कर रहा है जिससे आपके थाइरोइड के बारे में पता चलेगा वैसे तो बहुत सारे टेस्ट होते हैं थाइरोइड के बिमारी में ऐसा नहीं है कि अगर एक सिंगल टेस्ट हम लोग बोले जिससे हम लोग 90-95% बिमारी पकड़ सकते हैं तो यह पर अमने थायरोणनो विताते हैं तो यह अलग अलग जगह हो सकता है और साथ में एज के साथ अलग थैस्ट हो सकता तो यूजली बर्त के अराउंड 20 के उपर आए तो गरबढ है पर जो अगर हम नॉमल आदमियों के बात करें अडल्ट में अराउंड 0.5 से लेके 5 पर अलग-अलग लाब्स में अलग-अलग मेथड से अलग-अलग जगह पे यह रेंज डिफरेंट हो सकता है कुछ जगह पे यह रेंज 0.5 से लेके 4.2 हो सकता है कुछ जगह पे 0.5 से लेके 5.5 हो सकता है तो अलग-अलग जगह पे अलग होता है इस बेटर तो चीटारीज के आप लैब्स जो है लोकल पेशिंत की स्टडि करके। वोग रेफरेंस रेंज बनाते हैं और उस रेफरेंस रेंज को तो जादा अच्छा रहेगा डॉक्टर आप अभी बात कर रहे थे टी 1 टी 3 टी 2 टी एसेच यह जो आपने बता है इसका क्या मतलब होता है क्या यह थाइराइड की स्टेजिस है या क्या है यह ती एसेच जो एक मैंने मुख्य टेस्ट में इसके आलावा जो है टेस्ट जो हो सिक्रीक होता है पीटी टी अच के माध्यम से थायरड को कंट्रोल करता है थायरो हो perpet करता है टी 2 10 ऐसेच के थी 3 में काट तेफी जाके थायराइड करता है, ति भी थायराइड होर्मोन चया करतता है त्यौत्तर पिक्स पेकिस तरीके से ये काम करता है So thyroid hormone जो है interlinked है, हमारे pituitary जिसको हम कहते है master gland वो जो है TSH तयार करता है, TSH जाके thyroid gland को बोलता है कि thyroid hormone तयार करी है, तो जो कि T4 तयार करता है T4 और T3, T4 जो है हमारे कैसे काम करता है? T4 और T3 हमारे body के metabolism के लिए बहुत जरूरी है, हमारे body के thermoregulation यानि हमारे body के temperature control करने के लिए बहुत जरूरी है, तो मुख्यता जो है दो main mechanism में एक तो जो है हमारे metabolism को control करता है, second most important जो है हमारे thermoregulation को control करता है thyroid hormone, जानि के हमारे body के temperatures management को. वाकिया आप यह है कि थाइराइड कई जैसे हर बिमारी में कई टाइपस होते हैं कि अलग अलग टाइपसे बिमारियां होती हैं तो किसी को कोई प्रॉबलम होता है सेम ही होता है तो जैसे कैंसर के भी हम बात करते तो अलग अलग तरीके के कैंसर होता है क्या थाइराइड में तो यह तीन प्रकार के में थायरोड के बारे में बात की है तो वह तीन थायरोड में क्या डिफरेंस होता है बेसिकलि मतलब उसमें क्या सबके जो आपने लाग्शन पर बात की तो सबके लाग्शन इन तीनों में रे इसलिए तीनों के लाग्शन अलग अलग होते हैं हाइपो थायरोडिजम में कॉंस्टिपेशन होता है, हाइपो थायरोडिजम में यूजली फ्रिक्वेंसी ऑफ स्टूल होता है, लैटरीन बार बार जाना पड़ता है, हाइपो थायरोडिजम में जो है, हमारी हाट रेट थोड़ी धीमी होती है, यहाँ पे हाइपो थायरोड तो यह हो गया है थाइपो थारिडिजम और थारिडिजम फिज दोनों ऑपसे डिरिक्शन में एक तरह से हैं अब तीसरा इंपॉर्टन चीज है गॉटर गॉटर में यूजली जो है टाइप यह है कि जहां पर नोडियूल्स हमारे गले में यूजली सूजन मिलता है रेरली ब टाइपस के थाइड डिजीज के अलक्षन डॉक्टर यह भी बोलते हैं कि थाइड बेसिकली लेडिज में महिलाओं में जादा देखने को मिलता है जक्यों होता है क्या कारण है कि महिलाओं में थाइड की समस्या जादा देखने के लिए मिलती है एक्जक्ट इसका पिन प्रपोज करते हैं कि यह तो डफनीटली है कि हां थायरुटी तियुकर क्या गल्जाइव अंगार महलाओं में जादा कॉमन wurdak पर फशे जैसे की ओर्टों और अज्टिश करन Woru जो है महिलाओं में जाधा इसलिए सब्सक्राइब है जिस समय उंब टोक्टर को दिखाया और गविय वह जहीं होने कंसर्ण ने क्या तो और क pledge बीमारिया उसे create हो सकती है या कुछ और बड़ी समस्या सामने आ सकती है तो यस थाइरोड के बिमारी का खुद से इलाज करना वुड नौट भी वाइज या अच्छा नहीं होगा थाइरोड के बिमारी का अगर लक्षन लग रहा है तो डॉक्टर से मेले जाच कराएं और जाच के बाद इला हाट की दिक्कत होने का डर अगर कभी गलती से उन्होंने दवाई छोड़ दिया तो एक मिक्सिडोमा कोमा का नाम का सीरियस बिमारी तह उसमें जाने का डर रहता है तो अगर हम हाइपोथारोडिसम का ठीक से इलाज नहीं किये तो हाट डिजीज अगर दवाई स्टॉप कर होगा या अच्छा तरीका होगा कि अपने डॉक्टर से संपर्क मेरे और थाइरोड का इलाज कराते रहें अजी आपने डॉक्तर बिमारी का नाम लिया कि अगर टाइम ली हमने नहीं दिखाया तो वह क्या चीज रहता है वह भी थाइरेड से रिलेटेड है या कुछ और अ जाती है और टेंपरिचर बहुत जैसे कि मैंने बूला था टेंपरिचर रेगलूशन में का तो यूजली हाइपो थर्मिया हो जाता है और ऐसे पीशिंट थांग गॉड पहले से बहुत कम आते हैं अपर पर जब भी आते तो बहुत मुश्किल होता है उनको मैनेज करना क्य करने के बावजूद भी कई बार बचाना मुश्किल हो जाता है या कोई भी एज में शुरू हो जाता है जैसे की बच्चों में भी आपको थायराइड देखने के मिलता है तो किस एज से बैसिकली ज्यादा होता है यह थायराइड की इस कुशन के में इस तरह से लोग कब हमको थायराइड के टेस्ट रूटीनली करना चाहिए जो है अगर हमें लक्षन नहीं है तो भी तो जो है अगर 35 की ऊपर है हम तो एक बार थायराइड का जांच करा लेना चाहिए अगर थायराइड का रिपोर्ट इदम ठीक आता है त तो हर तीन साल में फिर थायराइड के जांच करा है पहला चीज़ दूसरा चीज़ जब बर्त होता है बर्त के समय भी थायराइड का जांच कर लेना चाहिए क्योंकि उस समय में दो हजार में से एक बच्चों को congenital hypothyroidism होने का डर होता है यह एक treatable form of mental retardation है अगर हम इसको diagnose उस टाइम से नहीं करते हैं और ट्रीटमेंट नहीं देते हैं तो बच्चे में पर्मनेंट जो है mental retardation होता है जो बहुत ही वहलब में भी सम्टाइमस बहुत difficult to see हो जाता है and it is very easily treatable cause of mental retardation तो अगर हम अफोर्ड कर सकते हैं इन जनरल guidelines इसको बनाना तो मुश्किल है यह जो है क्योंकि हमारी आबादी बहुत है और बहुत सारा financial aspect देख के जो है कुछ guideline बनाया जाता है तो हम इसको जो है health ministry को छोड़ देते हैं कि whether they should make it a guideline but definitely अगर हम afford कर सकते हैं तो at birth जो भी अगर afford कर सकते हैं तो टी एसेच वाला जार्च करें अगर गरवड़ है तो इसका इलाज करते हैं तो बहुत बार बहुत अच्छा result मिलता है बहुत simple सी दवाई है एक दो रुपे का एक दिन का इलाज होता है बहुत अच्छा result मिलता है अगर नहीं हो सकता है यह जैनरिक होता है यूजिली कंजनाइटल हाइपो थारोडिजम जनेटिक होता है पर जो आटियम्यून जो कॉमनली हम देखते वो जनेटिक नहीं होता है तो ऐसा नहीं कि जरूरी है कि अगर पेरेंट्स में है बच्चों में हो जाएगा जैसे कुछ बिमारी में ह लुग करना होता है कि जहां पर यह बिमारी है तो बच्चों में होने का रिस्क जाता है इसके साथ हम लोग ऐसा नहीं कह सकते हैं है पर डिफिनीटली एक रिस फैक्टर है अगर फैमली इस्टरी है अगर थारोड डिजीज का तो रिस्क थोड़ा जादा रहें गा पर इट यहाली। हम इनके गरते हैं इने के इनका इनका ट्रीटमेंट नंच सब आपकर चूलURE । यह इसके इलाज के लिए देते हैं और जो है एक कुछ इंपॉर्टेंट सेंटेंज में बूलने जाना हूं अगर इसको फॉलो करें तो जादा अच्छा रहता है आपका थायोड बहुत अच्छा कंट्रोल रहेगा थायोड की गोली हमेशा खाली पेट खाए उसको खाने के आ यह उकले दिन गस्टा coinc Studios ले लें आए तो यह भर्याग तो टृप्ल डोस लें ले पर इस से जादा न भूलने के कोशिश करें कुछ कुछ कॉमन मिस्टेक्स लोग क्या करते हैं को गोली को गैले हाथ से छूले ब्रश किये डी आ च्छू ली और ब्रश किये गेली हाथ से और एक important चीज है अगर किसी को thyroid की बिमारी है और जब भी महिला pregnant होती है तो उसमें जो है thyroid की जाच जल्दी करके अपने doctor से मिले अगर हम ऐसा नहीं करते हैं तो बच्चे में मती मनता होने का डर रहता है और इसलिए यह बहुत ज़रूई है कि जैसे ही आपको thyroid की बिमारी है और pregnancy confirm होता आपने doctor से मिले और जो है thyroid की जाच करके dose adjustment करें जै डाक्टर आपने विसे यह बहुत अच्छी चीज़ बताई है कि अगर आपका हाथ गीला है तो उससे आप टैबलेट ना चुए तो वह भी harmful रहता है मतलब यह है कि खाली पे ठीक आनी चाहिए और बाकी जो आपने बहुत अच्छा की ख अच्छी एक लोगों को इससे जानकारी मिली होगी बाकी जार यह है कि थाइराइड में क्या कभी operation की नौबत आती है अगर जो है गॉटर वाला है जहां पे नोडियूल्स है और वो नोडियूल्स की साइज बहुत ज़ादा है चार सेंटिमेटर्स ज़ादा है या उसमें ह ज्यारली सर्जुरी की ज़रोत पर्ती है जहां पे जैसे अगर जो कॉमन मेडिकल थेरपी उसके लिए कॉंट नौट इडिकेषन है या रेडियो आइडिय नहीं दे पा रहे यह सब जो कॉमनली अविलिबल मेडिकेशन को नहीं दे पा रहे है प्रेंटनेंसी में कई बार अगर जो हो रहा है या फिर उसका साइज बहुत जादा है या कुछ कंडिशन है जहां पर हमको सरजरी की जरूत परते हाइपर थारोड़िजम में अधर वाइस यूजली जो है गौईटर या नोडियूल्स में सरजरी के लिए कॉमन जरूत परती मोस्ट अपर टाइम हाइप अब की जान जाने का खत्रा हो सकता है या ऐसा कोई चीज क्रेट होता है क्या जिसे हाइपो थारोड़िजम में तो हमने डिस्कस किया पहले कि जो है वह बहुत खराब हो जाए तो में कुमा नाम का दिक्कत हो जाता जहां पर बहुत दिकत और इसी तरह से उल्टा हाईपर अगर थाइरोड हॉर्मौन बढ़ गया है तो उसको हम लोग थाइरोड स्टाॉं में जैसे जो लक्षन पहले था वैसे उसका उल्टा लक्षन इस पेश तेमपरिशर बहुत बढ़ा रहता है और जो है इसमें भी लोग कोमा में जा सकते हैं और यह भी बहुत सीरियस कंडिश होता है जिसको सम्हालना कई बार बहुत मुश्किल हो जाता है जो भी जिसमें भी काफी मॉटलिटी होती है और हाइपर्थारिज्म का सीवियर फॉर्म थायर्ड स्टॉम है और इसका भी इलाज बड़ा मुश्किल होता है अगर इस कंडिशन में नहीं आएं तो जादा अच् है कि अगर इनीशल स्टेज पर है तो आप अगर ये चीजे करेंगे तो आप बच सकते हैं तो क्या कौन-कौन से वो घरेलू उपाएं और कितने कारगर रहते हैं वो उपाएं अनफॉर्चिल्टी बहुत सारे घरूले उपाएं पर कुछ कुछ स्टडीज हुआ है पर नन ह कम कि यह की गाइडलाइन्स लेवल पर आजा है कि हां यह करें तो जिससे हां गाइडलाइन में हम लोग करने से थाइड़ोड के बिमारी होने का डर नहीं कम हो जाता है तो बहुत ज्यादा घरिलू निसको नहीं इस बिमारी में यह है कि बैटर टू डाइगनोसित अर्ली कॉंपलिकेशन से बचे और यह जो आपने जितने भी ट्रीटमेंट बताए है कि मेडिसन के थू या थेरपे के थू या वाट टेवर जो भी ऑपरेशन के थू जो भी है हमने आपने बताए है क्या उनके बाद थाईराइड पर्मॉनेंटली खतम हो जाता है या दुपारा स तो यूजिली जैसे मैंने बूला था हाइपो थारोडिजम में आटोमिनुटी से हमारा ग्लाइंड डिस्ट्रॉई हो जाता है तो जो है उसका इलाज कंटिनियूसली लाइफ लॉंग चलता है पर मैं बूलूँगा कुछ मैं बताना चाहूंगा जो आज से में भी देड़ सो साल पहले दो सो साल पहले जिनको भी थारोड की बिमारी होती थी वो सब खतम हो जाते थे हाइपो थारोडिजम वाले क्योंकि उसका बहुत अच्छे से एलाज अब नहीं था पहली बार जो जो जिस विक्ति का एलाज होा था उसको कई सारे शेप की भेड की थायरोड ग्लाइंड को खाना पड़ा था तब जाके जो है उसका थायरोड नॉमल हुआ था एंड इट वस इट इस प्रॉब्ल इट इस प्रॉब्ल इस नॉट इजी पर अब जो है बहुत छोटी सी गोली है है काली फेट लेना अगर खाते रहे तो दम नॉमल लाइफ रहती है तो हैपो थायरोडोजम यूज़ली ट्रीटमेंट इस लाइफ लॉग है परतायरोड जब में और गॉइटर में वह थीक हो सकता जरूरी नहीं उसमें इलाज लाइफ लॉग डॉक्टर कहीं बार ऐसा होता जहाएं कि लोग जिसे मेरे को थायरएड है और मैं कुई का थायरएड है और आपने कैसी मेरे से डिसकस्का है तो मैं आपको बोलूओंगी नहीं है यह थायरएड के लक्षन है तो आप भी यह Fen hiệnे सकते हैं तो क्या 예 ऐसा है कि किसी centrãy कि सजेशन पर हम थायराइड की गोली ले सकते हैं या फिर डॉक्टर से कंसर्ण करने के बाद ही हम यह मेडिसन लें यह ज्यादा अच्छा होगा कि डॉक्टर से मिलके जो थायराइड की दवाई के बारे में डिस्क्रशन करें क्योंकि जरूरी नहीं कि जो डोस परसन एक को गया कहा है वही डोस परसन बीक के लिक्वार्ट होगा जरूरी कही बार ऐसा उल्टा भी हो सकताँ कि वह थायराइड के बीमारी उसको नहीं ब हो nd our हो करना चाहिए जिससे हम सेफ रह सके और अपना जो थाइराइड वाली बिमारी है वो आगे और जादा ना बड़े एक नॉर्मल हेल्दी लाइड जैसे सब को लेना चाहिए वैसे ही इसमें लेना चाहिए है आयोडाइस सॉल्ट बहुत ज्यादा मात्रा में जो यूशुल मात् सोया बीन कुछ मेडिटरिन कंट्रीज वाले ये इसको काफी अमाउंट में खा लेते हैं जो आधा किलो एक किलो दिन भर में खा लेते हैं उस डोस में जो है ये थाइरोइड में नुकसान करता है पर हम भारते हैं जितना खाते हैं पचास सौ ग्राम जास ज्यादा हमारे और वंस एक बार थारोइड डिजीज हो गया तो भी जो है उसमें बहुत ज्यादा दिकत नहीं है ये सब को खाने के लिए तो प्राक्टिकली देखें बहुत ज्यादा उसमें रोक नहीं पर एक हेल्दी डायेट हमको रखना चाहिए हमारे संतुलित अहार रखना चाहिए ह तोड़े ड्राइफ्रूट्स खाएं पर एस सच हम भारतिये जिस तरह का डायेट खाते उसमें बहुत स्पैसेफिकली कुछ परहेज नहीं है कुछ मेजिट्रीन कंट्रीज वाले जहां पर पत्ता को भी सोय बीन फूल को भी जब बहुत ज्यादा अमांट में घाते उसमें उस डोस में यह प्रॉब्लम करता है हम जितना खाते उसमें इतना यह प्रॉब्लम नहीं करता है जी डॉक्टर आपने तीन तरीके से यह थायरेट की बारे में बताया ता जैसे ग्वाइटर की बात करते हैं तो उन्मी भी उसके लिए कोई स्पैसिफिक परहेज होता है कि यह नहीं खाना चाहिए कि ग्वाइटर जो आपने पता है वह वेसी गले में ही प्रॉब्लम होता है गले में प्रॉब्लम आती है तो उसके वजह से क्या उसके लिए कुछ और स्पेसिफिक हमें ध्यान देना पड़ता है। उसमें भी बहुत ज्यादा स्पेसिफिकली कुछ चीजे यह है कि जो आयोडाइन डिफिशेंसी से घेंगा होता था उससे बचने के लिए शुरुआत से ही आयोडाइस सौड लेना चाहिए जैसे वो घेंगा ना हो और जैसे कि पहले में मुला हम भारतियों में बहुत बेन फूल गोभी पत्ता गोभी इन सब चीज से बचे अधरवाइस यूजल जो हल्दी डायट है उसको फॉलो करना चाहिए और इस टाइम पर थाइरोड के टाइम पर अगर हम लाइफस्टाइल पर बात करते हैं तो किस तरीकी का लाइफस्टाइल होना चाहिए कि हम उसक संतलित रख सकें और उसको बढ़ने से रोख सकें जैसे थाइरोड में एक्सराइज इस तरह से इंपोर्टन है जैसे कई बार थाइरोड के लोगों में वजन जादा रहता है तो इसलिए एक्सराइज बहुत जादा जरूरी होता है कि थाइरोड के मरीजों में वजन के नि अपने थाइरोड की बिमारी और हम एक्सराइज करते हैं तो बहुत अच्छा रहेगा हमारे लिए। दॉक्टर ये योगासन एंड एक्साइज वेगर तो हर एक बिमारी के लिए बहुत ही अच्छा एक विकल्प है कि अच्छा एक विकल्प कहलाता है क्योंकि ये है कि एक्साइज के थू हम अपने को फेट और हेल्दी रख सकते हैं बाकी डॉक्टर हम चाहेंगे कि आखिर में आप हमारे प्राइम टीवी के वियोज को एक नसेज दें जो है थायुरेड की बिमारी बहुत अच्छे तरीके से इसका जाच उपलब्ध है और चीजे बहुत बदल गई आज से बीस पचीस साल पहले जब कहीं बड़े स्टेट के एक दो कोने में सिर्फ टेस्ट होता था अब जो है इसली अविलेबल हो गया है अगर आप 35 साल के उपर है तो अपना थायुरेड जरूर जाच करें उसके बाद हर तीन साल पे जाच कराते रहे अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं तो बर्स पे जरूर जो है थायुरेड की जा दवाई निमेत रूप से खाएं अपने डॉक्टर से मिले और जरूर तनुसार दवाई का डोस का अजस्टमेंट करें अगर आप अच्छे से यह सब चीज फॉलो करते हैं आप थायुरेड को अपने बहुत अच्छे से कंट्रोल कर सकते हैं और एक अच्छा स्वस्त अच्छी हैपी लाइफ निर्वा कर सकते हैं इसमें कोई दिक्कत नहीं है थायुरेड जो है कोई चैलेंज नहीं है कोई बड़ा मुश्किल नहीं है अगर आप इसमें अच्छे से ध्यान देंगे इन सारे चीज को अधिक इंदम नॉर्मल लाइफ जी सकते हैं थाइंक प्राइम टीवी के शो हिल्प मंत्रा में आज हमने एंडोक्राइनोलोजिस्ट डॉक्टर अरुन पांटे से थाइरोड पर बात की जिन्होंने हमें थाइरोड से संबंदित काफी अच्छी जानकारी दी है उन्होंने बताया कि थाइरोड बहुत जादा ऐसा कोई क्रिटिकल नहीं है अगर हम समय रहते हैं उसका ट्रीट्मेंट कराते हैं तो हम समय रहते ही उसका अच्छे से उपचार कर सकते हैं उमीद है आपको ये जानकारी काफी पसंद आई होगी अगले अपिसोड में हम फिर आजिरोंगे एक नए डॉक्टर के साथ में तब तक आप देखते रहिए प्राइम टीवी नमस्कार आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार